नमस्कार आपका स्वागत है दोस्तों आपने कई बार बहुत सारे घरों के बाहर देखा होगा कि वहां उनके घर के दर्वाजे के उपर घोड़ी की नाल टंगी हुई दिखाई परती है पर क्या आप जानते हैं कि घोड़े की नाल के बहुत सारे लाब आपको हासिल हो सकते हैं। अगर आपके घर में धन नहीं टिकता हमेशा कलेश रहता है लोगों की बुरी नजर का प्रभाव रहता है या फिर नकारतमक्ता बढ़ गई है तो ये वीडियो आप पूरा ज़रू देखे और जानिए कि घोड़े की नाल कैसे आपको इन सबी चीजों से मुक्ति दिला सकती ह तो दोस्तो आज हम आपको बताएंगे कि घोड़े की नाल का सही उपयोग करके कैसे आप अपने जीवन में बदलाव महसूस कर सकते हैं साथी दोस्तो चानल को सब्सक्राइब कर लीजे और इस बेल आइकन को दबाना ना भूले ताकि हमारे आने वाले वीडियो की सूचना आपको आपके मोबाइल पर मिल सके घोड़े की नाल को कहा लगाना चाहिए दोस्तो सबसे पहले तो घोड़े की नाल को आपके घर के मुख्य दरवाजे पर ही लगाना चाहिए घर के अंदर यानि किसी दरवाजे पर भूल से भी ना लगाए क्योंकि इसका उल्टा असर भ ध्यान में रखे. गोड की नाल को लगाने से पहले उसे एक दिन के लिए लाल कपड़े में लपेट कर मंदिर के अंदर रखना चाहिए. नाल को सीधे बाजर से लाकर कभी भी नहीं लगाना चाहिए. और जब आप नाल को दरवाजी पर लगाने जाए तब कुम-कुम से नाल धनकी कमी है तो आप काले घोडे की नाल को कुम कुम के पाच तिलक लगाए और दर्वाजे के बाहर उल्टा यू शब्द की तरह मुख्य द्वार पर लगाए किन्तु उल्टा यू की तरह नाल लगाकर उसके उपर एक छोटा सा आयना जुरूर लगा ले आप खुद देखे घर से दूर रहती है अगर आपके घर को किसी की नजर लग गई हो या आपके किसी घर के सदे से पर किसने टोटका कर रखा हो तो शनिवार की दिन घोडे की नाल लीजिए और काले धागे को जिस वेक्ति पर नजर लगी हो उसकी लंबाई जितना नाप लीजिए अब इस ध दूकान के बाहर घोडे की नाल का प्रयग अवश्य करे आपकी धन प्राप्ति की संभावना कई गुना बढ़ जाएगी अगर घर में कलेश का माहोल है आप सिप्रेम खत्म हो गया है ऐसी सीति में हो सकता है कि शनिदेव की कुद्रष्टी आप पर पड़ी हो शनि महाराज कर्मफल के देवता है उनकी कुद्रष्टी से देवता भी भैवित हो जाते है शनि महाराज को प्रसन करने के लिए शनि महार की दिन सर्शो के तेल में काले तिल मिला कर द्वार पर लगे घोडे की नाल के दोनों सिरे पर तिलक करे इससे शनि महाराज का प्रकोप कम हो जात तो दोस्तो ये ती घोड़े की नाल से जुड़ी महतोपूर्ण बाते हैं। अगर ये जान करें आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेर करें। साथी चानल को सब्सक्राइब करना ना भोलें। कमेंट में जैशनी देव अवशे लिखें। करें लाइक करें लाइक करें लाइक करें।